Hello everyone, welcome back to our BHU Pathshala. BHU Pathshala के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं शिबू तिवारी बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप लोगों का। तो BHU का रिज़ल्ट आ चुका है, सबको पता हो चुका है कि उन्होंने कैसा रिस्पॉन्स किया है। तो जो बच्चों का हो चुका है उनको तो हमारी तरफ से काफ़ी गुड विशेज़, और जिन बच्चों का नहीं हुआ है उनको निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमारी टीम ने 2021 की प्रिपरेशन के लिए एक कोर्स लॉन्च कर चुका है और जिन्हें रजिस्ट्रेशन करवाना है वो जाके जल्द ही करवा दे, क्योंकि 16 अक्टूबर से बहुत जल्द उसकी पढ़ाई शुरू हो जाएगी। और आप लोग को भी पता है कि चार पाँच महीने बाद तुरंत ही नया फॉर्म भी आ जाएगा, तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। जो जिनका हो गया उनको तो बहुत सारी शुभकामनाएं मेरी तरफ से। तो आइए, जैसा कि आप लोगों को पता है कि हम जब भी आते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आते हैं। तो गाइज़, इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आपको क्या करना होगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना होगा, है ना। तो आज की जो वीडियो जाने वाली है आप लोगों के लिए, वो गर्ल्स के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है ना, क्योंकि अब तो रिज़ल्ट आ गया, अब आप लोगों को भी पता चल जाएगा कि आप लोगों को कहाँ पढ़ना है, है ना। आप लोगों को कौन सा कॉलेज मिलेगा, कुछ को एफएमसी मिलेगा, कुछ को MMV मिलेगा। तो जो बच्चियाँ चाहती हैं, इंटरेस्टेड हैं कि नहीं हमें महिला महाविद्यालय में पढ़ना है, हमें महिला महाविद्यालय का स्टूडेंट होना है, ठीक है, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगी, क्योंकि बच्चे जहाँ जाते हैं हम वहाँ जाने से पहले हमें जानना होता है कि हम कहाँ जा रहे हैं, वो क्या चीज़ है। तो आज आप लोगों को हम लोग बताने जाने वाले हैं कि महिला महाविद्यालय यानी MMV क्या चीज़ है, मतलब कि है क्या वो कि इतनी स्पेशल है, क्यों उसका नाम इतना स्पेशल है। तो आइए जानते हैं उसके बारे में। ये नहीं कि वो एक विमेंस कॉलेज है, उसके अलावा वो क्यों इतना स्पेशल है, जानते हैं इस वीडियो के थ्रू। ओके, तो जैसा कि बता दें, इसके पीछे बहुत बड़ी हिस्ट्री है वैसे कि ये जो है ये उन्नीस सौ उनतीस में बना था, है ना, उन्नीस सौ उनतीस में बना था। और जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे उन्होंने बीएससी, इसमें बीएससी की पढ़ाई 1948 में शुरू करवाई थी। अब इतना हिस्ट्री तो नहीं जानेंगे, लेकिन जितना है आप लोगों के लिए बताते चलें। तो चलिए जानते हैं कि MMV क्या चीज़ है आप लोगों के लिए और आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो है फिगर, ये है MMV का। दर्शन कर लीजिए बच्चे आप लोग, क्योंकि बहुत जल्द इसके मेंबर बनने वाले, इसके स्टूडेंट बनने वाले हैं आप लोग। तो देखिए ये है हमारा MMV। और देखिए हमारा जो भी एनालिसिस वीडियो रहता है वो बेहतरीन रहता है। पता है क्यों? क्योंकि हम लोग खुद उसके स्टूडेंट रह चुके हैं। अब MMV के स्टूडेंट हूँ तो MMV के बारे में काफ़ी अच्छा एनालिसिस आप लोग को दे सकूँगी। वो वो बच्चे नहीं दे पाएंगे जो MMV के हैं ही नहीं, है ना। तो काफ़ी अच्छी एनालिसिस वीडियो यहाँ पे BHU पाठशाला पे मिलती है। अगर आपको आगे भी वीडियो चाहिए तो आपको इस वीडियो, इस चैनल पे बने रहना पड़ेगा, तभी तो हमारी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक सबसे पहले जाएगी। चलिए जानते हैं इसके बारे में। देखिए ये जो महिला महाविद्यालय एक विमेंस कॉलेज है और इसकी हिस्टोरिकल मूवमेंट जानते हैं, ठीक है। देखिए पहला क्या है यहाँ पे, चौदह दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि ये उस टाइम इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। उसके बाद इसकी पहली, मतलब सबसे पहले ये कॉलेज चलता था स्वास्थ्य कुंज हॉस्टल में, जो कि आप लोगों को बहुत जल्द बीएससी फर्स्ट ईयर मतलब यूजी के स्टूडेंट्स को मिलने वाला है। बहुत जल्द आप उस हॉस्टल के बच्चे बन जाएंगे, है ना। आगे क्या है कि ये जो मेन बिल्डिंग है उसका कंस्ट्रक्शन 1940 में हुआ था। जैसे कि मैंने बताया कि सर्वपल्ली राधा जो कृष्णन थे वो वहाँ के वाइस चांसलर थे और उन्होंने क्या किया था कि साइंस ग्रुप की स्थापना करी थी 1948 में। ये सब बातें मैं बता चुकी हूँ। और महात्मा गांधी जो थे वो आए थे 1942 में, ठीक है। तो और जानते हैं इसके बारे में क्या है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रह चुके हैं, आप लोगों को पता होगा, उन्होंने क्या किया था कि वो क्या थे कि राधा सर्वकृष्णन के साथ सेंट्रल हॉल MMV में 1950 में आए थे, है ना। कितनी अच्छी बात है, मतलब बच्चे आप समझ रहे हैं कि MMV विमेंस कॉलेज के साथ साथ कितनी अच्छी बातें आपको बता रहा है कि MMV के साथ क्या-क्या हुआ था और ये कितने साल पुराना है, इसमें क्या-क्या हुआ था, कैसे इसकी स्थापना हुई। तो ये बच्चे जानना चाहिए आप लोगों को, क्योंकि आप उसके मेंबर बनने वाले हैं, आप वहाँ जाने वाले हैं, पढ़ाई करने वाले, एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करने वाले हैं, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या है कोर्सेज जो कि अंडर ग्रेजुएट मतलब यूजी के लिए 36 सब्जेक्ट यहाँ पे अवेलेबल हैं, ओके। उसके बाद एमएससी एमए के लिए होम साइंस, उसके बाद डिप्लोमा के कोर्सेज कुछ अवेलेबल हैं, उसके बाद पीएचडी स्कॉलर्स के लिए कुछ आ, मतलब सब्जेक्ट अवेलेबल हैं। उसके बाद ये है यूजी का कोर्स। अब ये कोर्स के लिए अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि आपको यूजी के लिए उसके Subject Combination की फुल डिटेल जानने के लिए आप लोगों को वीडियो चाहिए कि नहीं। आपकी रिस्पॉन्स हमें बताएगी कि हम वो वीडियो लेकर आए कि नहीं, है ना। तो आर्ट्स में पंद्रह सब्जेक्ट है, साइंस में दस सब्जेक्ट है। अब कौन कौन से सब्जेक्ट है आगे जानते हैं, ठीक है। उसी तरह social science and others, PG के लिए भी, एम एम एस सी के लिए भी है, ठीक है। उसी तरह एकेडमिक स्ट्रक्चर देखा जाए तो आर्ट्स फैकल्टी एक तरफ आर्ट्स है, साइंस है, सोशल साइंस है, है ना, विजुअल आर्ट्स है, एजुकेशन है। तो इसमें सब्जेक्ट कितने कितने हैं ये यहाँ पे आप लोगों को बताया गया है। उसके बाद ये कम्बिनेशन हो सके तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि आर्ट्स में कितने सब्जेक्ट हैं, साइंस के कितने हैं, सोशल साइंस के कितने हैं। तो मैंने बताया कि दस है। अब वो दस कौन कौन है यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद बात करी जाए MMV के Subject Combination की, तो उन्होंने आर्ट साइंस और सोशल साइंस में यूजी के लिए बांटा गया है। अब देखिए आर्ट्स में 62 कॉम्बिनेशन है, साइंस में आठ है और सोशल साइंस में ग्यारह। क्या क्या है जानने के लिए तो आपको हमें बताना पड़ेगा कि आपको जानना है कि नहीं, ठीक है। उसी तरह ये आर्ट्स ग्रुप का है कि आपको क्या क्या कॉम्बिनेशन आप ले सकते हैं। हो सके तो बच्चे प्लीज़ आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो। बाकी तो वीडियो में काफ़ी डिटेल बताने वाली हूँ, नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा और हमें बताइएगा कि आपको चाहिए कि नहीं। ये साइंस ग्रुप का है, बच्चे ध्यान दे लीजिए।
ये है सोशल साइंस का। और उसके बाद आप लोगों के लिए एक न्यू खबर, जो बच्चे सोच रहे हैं कि नहीं इस बार नहीं हो पाएगा, it's okay, कोई बात नहीं, नेक्स्ट अटेम्प्ट होगा ना। डेढ़ सौ दिनों का मतलब एक प्लान चल रहा है BHU के थ्रू, मतलब BHU पाठशाला के थ्रू, और हमारी टीम बहुत ही वर्क कर रही है इस पर। फ्री रजिस्ट्रेशन है, आप चाहें तो करवा सकते हैं, जिसमें आपको video lectures, PDF, test series सब कुछ मिलेगा, है ना। तो जल्दी अनाउंसमेंट हमारी हो चुकी है, रजिस्ट्रेशन स्टार्ट है। तो गाइज हरी आप जल्दी से कीजिए, व्हाट्सएप नंबर गिवन है, तो आप लोग जाकर रजिस्ट्रेशन करवाइए। मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। हमारा वेट कीजिएगा आप लोग और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye, take care.